अगर आप वेब्साइट कोई डेवलब कर रहे हो तो generally आप क्या करते हो पहले जो existing code है for example अगर bootstrap का अगर framework आप इस्तेमाल कर रहे हो तो उसके predefined files है, folders है वो आपको अपने project के अंदर incorporate करने पड़ते है और फिर उसके बाद में अब ये जो सारी चीजे है अगर आपका खुद का अलग से framework आपने बना के रखा है तो आपको एक predefined उसका structure होगा तो अगर वो predefined structure आपको अगर हर बार create करना पड़े तो बहुत problem हो जाती है तो इसी लिए एक particular script हम बनाएंगे जो कि ये entire काम करेगा आपको खाली project का नाम डलना है और project का नाम डलने के बाद वो automatically सारी जो files है और folders है वो अपने अब बना लेगा खिंग है तो चलिए देखते कि ये कैसे होगा सबसे पहले एक nano shell script बनाएंगे install.sh enter install.sh तो क्या होगा सबसे पहले पहला stage क्या होगा कि हमें user को बताना पड़ेगा कि project का नाम क्या है पूछना पड़ेगा project का नाम क्या है तो सबसे पहले project name नाम का एक variable बनेगा उसके बाद में यहाँ पर अभी हाँ एक को करना पड़ेगा यूजर को पता नहीं चलेगा नहीं तो क्या इंपुट करने के लिए बोल रहे है प्रोजेक्ट नेम एंटर प्रोजेक्ट नेम ओके यह हो जाने के बाद अभी हमारे बेसिक फंक्शन्स जो हमने पहले वीडियो में देखे थे ठीक है बेसिक फंक्शन्स ओ इन लिनक्स तो उ प्रोजेक्ट का नाम हमने दिया है वही पर्टिकुलर फोल्डर का नाम होगा तो यहाँ पर मैं ऐसे कमेंट करके लिख देता हूँ रूट फोल्डर ठीक है उसके बाद में हमें अभी डिरेक्टरी बना लिए अभी हम हमें क्या करना है डिरेक्टर के अंदर जाके बचे वीडियो और आपको कंसेट जो में मुझे बताना है वो अलग ही रह जाएगा तो इसलिए में सिंपल अभी कंसेटर कर रहा हूँ एम वीसी फोल्डर स्ट्रक्चर जैसमें होते है खली है मॉडल व्यू कंट्रोलर यह तीन फोल्डर हम अभी कंसेटर करेंगे तो देखते है यहाँ पर अभी हमें क्या करना है एक रूट फोल्डर हमारा Create हो गया है उसके अंदर हमें अगर जाना है तो सबसे पहले क्या करना पाठेगा ? cd space project name तो हम अभी वो particular root folder के अंदर आ गए हैं उसके बाद में हमें directory create करने हैं तो directory consequence है make directory model उसके बाद में make directory controller उसके बाद में make directory views ओके और यही तीन directory अभी के लिए हम consider करते हैं और अगर आपको अपने folder अपने particular project के लिए कुछ और भी folder इसके अंदर add करने है तो बस आपको यह particular stage के बाद में cd करना है ताकि वो particular folder के अंदर आपकी script जाए और वहां जाके वो particular folder या फिर file जो भी है वो copy कर ले तो यही simple sub mini project हमने अभी देखा है और इसके अंदर मैं भी views वगरे के अंदर files वगरे कुछ copy करके भी दिखाऊंगा आपको तो उसके पहले मैं dummy files वगरे भी create कर लूँगा तो देखते है पहले यह particular section है इसको run करके देखते है control x y enter उसके बाद में sh install dot sh enter enter your project name abc enter ओके देखते हैं भी हमारा abc folder create हुआ yes we have created उसके बाद में भी हमें folder के अंदर जाके चेक करना है कि अंदर की files अब मतलब folders create हुए है कि नहीं enter ls controllers create हुआ है model create हुआ है view create हुआ that's it अभी मैं क्या करूंगा cd backspace ओके यहाँ पर एक simple file बनाता हूँ ठीक है न तो file कौन सी होगी main dot css enter और यहाँ पर एक basic css का function लिख देता हूँ मैं background none ठीक है simple एक enter y okay और एक file बना लेता हूँ index.html ठीक है यहाँ पर मैं hello world अभी ऐसे ही लिख देता हूँ same okay और अभी हम जाते हमारे script के अंदर तो अब मुझे क्या करना है कि मेरे हर एक project के अंदर यह particular दो files by default है तो वो files मुझे हर एक folder के अंदर मतलब मेरे particular project folder के अंदर होनी चाहिए भले मैं कोई भी project बनाओ तो मुझे क्या करना पड़ेगा nano install.sh file के अंदर जाना पड़ेगा और उसके बाद में सबसे पहले तो मुझे root folder मतलब project folder के अंदर ही वो index.html file चाहिए तो मैं change directory के पहले वो line लेकूंगा हो क्या होगी कि cp space कौन सी है वो file index.html copy to project name slash index.html और यह मेरी file होगी copy अभी आप थोड़ा interactive बनाने के लिए इसको ऐसा भी कर सकते हो file has been copied यह हो गया उसके बाद में echo root folder created ऐसा भी आप कर सकते हो उसके बाद में अभी यह तो file copy हो गई है अभी मुझे क्या करना है view folder के अंदर जाके कुछ और directors भी create करने पड़ेंगी मतलब क्या होती है javascript css और images ओके तो यहाँ पर cd views उसके बाद में यहाँ पर मुझे क्या करना है make directory css make directory js make directory img और css के अंदर जाके मुझे वह particular file जो है वह paste करनी है ठीक है यहाँ पर अभी मुझे क्या करना पड़ेगा cd css enter cp space अभी देखिए आप एक चीज़ को जड़ा गौर करिए क्योंकि देखिए हमने क्या किया है css folder के अंदर अभी हम आ चुके तो हम directly main.css file को reference नहीं कर सकते जो कि हमने हमारे parent folder के अंदर बना के रखी थी तो हमें क्या करना पड़ेगा backspace देखिए मतला double dot sorry double dot forward slash करके वह पीछे के parent folder के अंदर जाना पड़ेगा और वहां से file उठाके हमारे css folder के अंदर आपको copy करने पड़ेगी तो कैसे होगा देखिए हमने कितने सारे cd किये है उतने हमको double dot forward slash करने पड़ेगे ठीक है तो यह सबसे पहला है उसके बाने दूसरा है और यह तीसरा है तो तीन बार हमें double dot forward slash इसका मतलब है कि यहां से वह तीन बार पीछे जाएगा और उसके बार में उसको मिलेगी main dot css और उसके बार में यह तो हमारा हो गया source अभी हमें क्या करना है destination destination तो हमारा वही था अभी यहां पर कोई change करने की ज़रूरत नहीं है तो main dot css that's it save करते है control x y enter और इसको sh space install dot sh enter project name bcd enter यह देखिए root folder has been created file has been copied तो चलिए अभी देखते है कि क्या वाके में यह सरी files copy हो गई है तो सबसे पहले root folder को check करेंगे देखिए bcd folder created cd bcd enter ls यह देखिए index.html file copy हो चुकिए properly उसके बाद में cd views views के अंदर ls करेंगे तो यहां पर देखिए css नाम का folder created है लेकिन केवल css नाम का folder ही created है ठीक है तो चलिए पहले देखते हैं अंदर file तो copy होई है कि नही css ls यह देखिए files copy हो गई है properly लेकिन फिर भी जो css folder था उसके अंदर हमें वो डालना था लेकिन वो क्या रहा है exactly यहां पर अब ज़र अद्कौर करिए images और javascript folder भी css folder के अंदर ही create हो गए है तो यह क्यों हुआ जरा हम बता देता हो आपको cd backslash cd backslash ls और nano install.sh तो देखिए हमने फोल्डर तो चेंज कर दिया था लेकिन हमने बाद में folder से बाहर तो निकले नहीं इसका मतलब क्या करना पड़ेगा हमें cd double.backslash अभी हम css folder के बाहर आ गये हैं अभी यह बाद में जब create होगे javascript और image folder वो प्रॉपरली create हो जाएंगे देखिए और यहाँ पर मैं end में लिख देता हूँ echo project has been successfully created ठीक है ctrl x y और अभी हम third time run करके देखते हैं install.sh और अभी हम डालेंगे x y z enter project has been successfully created cd पहले देखते हैं ls create होगे नहीं x y z created है cd x y z ls अभी हम directly views में ही जाके देखते हैं cd views ls यह देखिए कर सकते हो आपको अगर particular file के अंदर कुछ changes करवाने है मतलब जब आप एक index.html file में जो template आपका होता है index.html का उसके अंदर भी particular project का नाम होता है मतलब अगर आप website के बारे में अगर बना रहे हो यह particular application तो यहाँ पर क्या होगा कि अगर मैं project x y z डाल रहा हूँ तो मुझे वह particular index file के अंदर भी उसका जो title होता है HTML title tag उसके अंदर भी x y z नाम का project name आना चाहिए तो यह सारी जो चीजे है वह आप grep नाम के command से आप कर सकते हो easily कोई दिक्कत नहीं उसके अंदर में next video मैं बताऊंगा आपको यह grep नाम का जो command है वह exactly उसके क्या-क्या possibilities है क्या-क्या आप कर सकते हो उसके उपर तो बने रहे है मेरे साथ और subscribe कीजिए और वीडियो अच्छा रगा हो तो like कीजिए और share कीजिए thank you